वेल्कम बेक राज्यना पाटनगर गांधिनगर ने पीम नरिंद्र मोधी सौथी मोटी भेटा अफवाजी रहाशे गांधिनगर मा अध्यातन नवीनी करण साथे काया कल्प थैला गांधिनगर कैपिटल रेलवेस्टेशन नूँ पीम लोकार पन करशे पीम सोडमी जुलाई ए अध्यातन गांधिनगर रेलवेस्टेशन नूँ वर्चिवल लोकार पन करशे पुनह निर्मीत गांधिनगर कैपिटल रेलवेस्टेशन ना लोकार पन नी साथे गुजरात ने अनेक वीद विकास कामोनी भेट पन आपशे अध्यातन नवीनिकर पामेलू रेलवेस्टेशन अने होटल नो निर्माण एवीरिते करव मा आविशे के तेनी अवकाशी धरी गुजरात विधान सभाना भवन साथे एक हार मा देखाया आव रेलवेस्टेशन राज्यसरकार अने रेलवे मंत्रा लेनी भागेदारिती पुनह निर्माण करायो छे जैसा प्रधान मंत्री जी का जब सीम साब थे तब उन्होंने एक पुरा महात्मा मंदिर कंप्लेक्स का विजन किया था और उसी के साथ उन्होंने विजन किया था कि होटल होना चाहिए ताकि जो जितने भी डिग्नेटरी आते हैं उनको एक वाकिंग डिस्टेंस पर रहने की जगह मिले और महात्मा मंदिर में बहुत बड़े-बड़े कन्वेंशन होती हैं वाइबरेंट गुजरात हर दो साल में होता है सारे बहुत के देशों के प्रधान मंत्री प्रेसिडेंट्स बड़े-बड़े इंडस्ट्रिलिस अम्बैसडर डेलिगेट्स सब लोग आते हैं और उनके लिए एक रहने की अच्छी व्यवस्ता हो उसके एंटर्टेन्मेंट और उसकी वी व्यवस्ता होगी तो उस सबको ध्यान में रखते वे पूरा एक कॉंप्लेक्स बनाया गया है रेल्वेस्टेशन मा प्रविस्ताज गुजरात ना विवीद भीती चीत्रों जुवा मड़े छे महात्मा मंदीर खाते नियमीत रीते ये जाती द्वीवार्शीक वाइबरेंट गुजरात ग्लोबल इन्वेस्टर समीट बाद आ स्थर्ण नू आकर्षण सवना माटे अनेक घणू वधी गयू त्यारी निउज एटिन गुजराती करावी रहुचे आ आधुनीक रेल्वेस्टेशन ने सफर जोए रहांचे वो गुजरातना गांधी नगर खाते आवेलू ए रेल्वेस्टेशन के जे हाल देश माते चर्चानू के अंदर बनी छे करनके देश फरमा आउ रेल्वेस्टेशन बीचे क्या ही ना थी आने कदाचे जहावे बने जी हाँ, तेवा आने एक खासियत हो छे तमें अंटर थतानी साथे जही रेलोस्टेशन इंदर तमने जुद्धोदा गुजरात ना मॉन्यूमेंट्स देखा छे जे गुजरात नी भातीगर संस्कूती ने छती करे छे आने गुजरात नी धरोहरो बतावे छे आणे पने जनावी ऐन के आएक मात्रेओन रेलोस्टेशन छे जिनिदर बेबी फिडिंग रूम, प्राथना रूम पन बनावा मा ucharadies साथे ज़ा अपने जणावी दिए कि आ रेलवेस्टेशन इंदर जो कोई इमर्जनसी उबी थाई तो तेना माटे एक नानकडी होस्पीटल पन बनावा मावी छे एदले कि जो कोई इमर्जनसी उबी थाई तो तातकाल एक तमने त्यां जिस्तारवार मड़ी रहे आपने थातों हुश्चे के रेलवेस्टेशन इंदर जाओ त्यारे टिकिट विंडो नी एकदम बाजू माँ एक लिफ्ट राकवा मावी छे ते लिफ्टी सीधाज तमने आ होटल मा प्रविश्मर शे इनले के जे पन मुसाफर जारे गांधी नगर आवे छे त्यारे तेने रहवा माँटे बाहर क्याई जेवानी जरू नथी तेने तुरंत तज अहीं उपर नी होटल मां स्टे मड़ी जाशे साथीज फाइस्टार होटल ने कारणे अहीं पन अनेक सुविधा होशे जे आपन गुजराती भातिगर संस्कुरूती छती थाई छे तेवी ज आखिये तयार करवा मावी छे जो रिलवे स्टेशन निवायत करवा मावे तो अहीं 300 ती वधार कार पार्क थेश चके अने 2000 ती वधार टू विलर पार्क करी शकाई तेतली विशार जग्या जेचे ते राखवा मावी छे औने वाईश्विक्स तरे जे नवी रेल नी आर्थिक नि अने कदाचे जहावे आगडाओ कोई रेल वेस्टेशन बनावामा आवे त्यारे हाल तो नमातर गुज्राथ परंतो देश माटे पन गांधी नगर नू आ रेले वेस्टेशन चरचान नू कैंधर बनी छे देशनू पहलू हाइटेक रेल्वेस्टेशन गांधिनगर कापिटल विश्वस्तर नू आधुनीक रेल्वेस्टेशन छे प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी नू ड्रीम प्रोजेक्ट जे जानिवारी 2017 मा त्यनू खात महुर थयू हतू रेल्वेस्टेशन पर अध्यतन सुविधाव थी सभर फाइव स्टार होटल ट्रेन माती उत्री ने प्रवासी सीधाज आ होटल मा रुखान करी शक्षे महात्मा मंदीर अक्षरधाम मंदीर मा आवता लोको ने पन अनोकूर ता रहशे 6,544 मीटर मा पत्रायलू अध्यतन रेल्वेस्टेशन नीचे थी ट्रेन पन पसार थाशे उपर होटल गांधिनगर शहर नी सौथी उँची इमारत होटल पर थी महात्मा मंदीर अने विधानसवा विल्डिंग नो नजारो पन जोह शकाशे ए पन सीधी कतार मां होटल मां 6,8 अने 10 माडना 3 टावर अने 308 रूम छे एक हजार कार, बस्तो, टू विलर अने 100 अटो रिक्षा पार्क करीश का ए प्रकारनी व्यवस्था छे